Hello everyone, Management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे qualities of good questionnaire की एक अच्छे questionnaire के अंदर कौन-कौन सी क्वालिटीज़ या कौन-कौन से गुण होते हैं। तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि कौन-कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए एक अच्छे questionnaire के अंदर। questionnaire हम बेसिकली सर्वे करने के लिए यूज़ करते हैं ताकि हम रिसर्च को या फिर जो भी उससे रिलेटेड डेटा है उसको सही तरीके से कलेक्ट कर सकें। तो फर्स्ट होता है कि ये ब्रीफ होना चाहिए, लिमिटेड क्वेश्चन होना चाहिए उसके अंदर। सेकंड है सिंपल और क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट आता है एम्बिगुअस वर्ड्स और फ्रेजेस होना चाहिए, प्रिसाइज रिपोर्टिंग होना चाहिए, अवॉइडेंस ऑफ कैलकुलेशन होना चाहिए, सीक्वेंस ऑफ द क्वेश्चंस होना चाहिए, रिलायबल डिज़ाइन होना चाहिए। नेक्स्ट आता है asking clear and hard hitting questions, maintain neutral language throughout, respecting the privacy of respondent, sequence of the question, pre testing instruction और अट्रैक्टिव questionnaire. इन सभी को डिटेल में देखने से पहले कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप marketing research की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसके अंदर आप marketing research से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पर वीडियो देखेंगे और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में कि questionnaire क्या होता है, बेसिक इसका meaning, types of question, process of questionnaire का वीडियो का लिंक भी अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। quality of good questionnaire को हम डिटेल में देखते हैं। ये एक ड्राफ्ट होता है questionnaire का या फिर इसको शेड्यूल बोला जाता है। सक्सेसफुली स्टैटिकल इन्वेस्टिगेशन करना डिपेंड होता है कि हम प्रॉपर तरीके से हमारे questionnaire का ड्राफ्ट बनाएं। इसके लिए आपको हाईली स्पेशलाइज्ड जॉब की ज़रूरत होती है जो कि सही तरीके से questionnaire को बना सके। तो फर्स्ट आता है ब्रीफ एंड लिमिटेड क्वेश्चन की जो questionnaire होता है उसमें लिमिटेड क्वेश्चन होना चाहिए, छोटा होना चाहिए ताकि जो भी लोग उसको पढ़ रहे हैं वो आंसर कर सके। बीच में उसको भरते टाइम पे ना छोड़ें, जैसे कि बहुत सारी ऑनलाइन लिंक आती है तो हम क्या करते हैं, दो तीन क्वेश्चन का आंसर देते हैं, फिर हम नीचे स्क्रॉल करके देखते हैं कि बहुत लंबा है तो हम आंसर नहीं देते। तो 20 से ज़्यादा वर्ड्स नहीं होने चाहिए प्रैक्टिकली सही क्वेश्चंस के अंदर, साथ में बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं होना चाहिए, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है सिंपल और क्लियर होना चाहिए, प्रिसाइज होना चाहिए, जो भी लैंग्वेज है बहुत सिंपल होना चाहिए कि लोग उसको पढ़ के समझ सकें। कॉम्प्लिकेटेड जो भी फेजेस होते हैं उनको नहीं रखना चाहिए, तो questionnaire क्लियर और कॉन्साइज होना चाहिए। नेक्स्ट आता है एम्बिगुअस वर्ड एंड फ्रेजेस की हम जो भी लॉन्ग वर्ड्स होते हैं या फिर जो कि इरिटेटिंग होते हैं या जो वर्ड्स क्लियर नहीं होते, हमको उनका यूज़ नहीं करना है। हमको questionnaire को इतना सिंपल इजी बनाना है कि लोग उसको इजीली पढ़ के आंसर करें। फॉर एग्जांपल कि अगर आपने क्वेश्चन पूछा है how frequently you communicate with your boss.
तो यहाँ पे पूछा गया है कि आप अपने बॉस के साथ कितनी बार संवाद करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, तो उसकी जगह आपको अप्रोप्रिएटली पूछना है on an average how many times in a week do you communicating with your boss. ऊपर आपने टाइम मेंशन नहीं किया है तो वो कैसे बताएगा कि आपने कितनी बार का पूछा है, दिन का पूछा है, वीक का है, मंथ का। तो जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन में आपने उसको वीक में आप कितनी बार आपके बॉस से कम्युनिकेट करते हैं, तो इस तरीके से क्वेश्चंस को क्लियरली ताकि वो सही तरीके से आंसर कर सकें। नेक्स्ट आता है प्रिसाइज रिपोर्टिंग। जब भी आप क्वेश्चंस पूछ रहे हैं तो एक्यूरेट क्वेश्चन होना चाहिए और आपको उस क्वेश्चन का एक्यूरेट आंसर मिलेगा जो कि आपके रिसर्च के लिए गुड रिजल्ट देगा। तो आपको नीड होती है कि आप डेटा का इंटरप्रिटेशन करें, एक्यूरेट हो, जो कि आप रिप्रेजेंट कर सकें ऑडियंस को। तो आपको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों फाइंडिंग्स को देखना है, उनकी गाइडलाइंस को देखना है और क्या चीज़ें इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है आपको उसको देखना है। तो आपको एक्यूरेट क्वेश्चन को एक्यूरेट ऑडियंस से आपको रिजल्ट चाहिए। नेक्स्ट आता है अवॉइडेंस ऑफ कैलकुलेशन। क्वेश्चंस ऐसे नहीं होने चाहिए जिसमें कि लोगों को कैलकुलेशन करने की ज़रूरत पड़े कि मल्टीप्लिकेशन करें, माइनस करें, तो ऐसे क्वेश्चंस आप ना पूछें। नेक्स्ट आता है कि आपको जो भी क्वेश्चंस पूछने हैं उनका सिक्वेंस होना चाहिए, उनका प्रॉपर तरीके से अरेंजमेंट होना चाहिए, लॉजिकल फ्लो में चलना चाहिए ताकि लोगों को ऐसा लगे कि मुझे इसका आंसर नहीं आ रहा। जैसे एग्जाम में करते हो तो हम ये छोड़ के आगे बढ़ जाते हैं, तो लोग ऐसे स्किप ना करें। नेक्स्ट रहता है रिलायबल डिज़ाइन होना चाहिए। जो भी आप सर्वे करवा रहे हैं उसमें मीनिंगफुल क्वेश्चंस को आप रखें, वैलिड और क्वालिटी वाले डेटा को कलेक्ट करें। यह हेल्प करता है कि सर्वे को आप कैसे इजीली मेज़र कर सकते हैं। नेक्स्ट रहता है asking clear and hard hitting questions. जो भी सर्वे होता है वो questionnaire मैटर करता है कि आप कैसे कलेक्ट करेंगे रिलायबल या क्वालिटी वाले डेटा को। तो आपको क्लियर, कॉन्साइज और हार्ड हिटिंग क्वेश्चंस को पूछना है, आपको डिज़ायर डेटा को कलेक्ट करना है और आप ऐसे क्वेश्चंस ना करें जिससे कि रिस्पोंडेंट को हर्ट हो। फॉर एग्जांपल आप पूछते हैं how much did you spend on grocery, इसकी जगह आप पूछ सकते हैं how much do you estimate you spend on buying grocery last year. आप ये पूछेंगे कि वो किराने पे कितना खर्च करते हैं, इसकी वजह आप पूछेंगे कि लास्ट ईयर उन्होंने कितना खर्च किया, तो आपको उसका एस्टिमेशन आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट आता है मेंटेनिंग न्यूट्रल लैंग्वेज थ्रू आउट। जो भी आप questionnaire बना रहे हैं उसमें आपको एक प्रॉपर टोन को फॉलो करना है सर्वे की, जो कि एक क्रिएटिव टैलेंट होता है कि आप प्रॉपर तरीके से लैंग्वेज के फ्लो को भी मेंटेन करके रखें, सेम तरह की लैंग्वेज का यूज़ करें ताकि आप उसको सिंपल बना सकें, जो भी सर्वे के टेस्ट है वो इजीली आप कर सकें और यूज़र भी इंडिपेंडेंट रहे कि वो खुद उस चीज़ को आंसर कर सकते हैं, उनको पर्टिकुलरली किसी और से पूछ के उसको फिल करवाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट आता है respecting the privacy of respondent. जो भी आपने क्वेश्चंस पूछा है आप ध्यान रखें कि उनकी प्राइवेसी को मेंटेन करना है, दूसरे लोगों को आपको नहीं बताना है। ये रिसर्च के प्रिंसिपल्स में भी होता है कि आपको इन चीज़ों को प्राइवेसी में मेंटेन करके रखना है। आपने पर्टिकुलरली किसी की फैमिली इनकम, इनकम उनकी कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन निकाली है तो वो आप किसी को डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं।
नेक्स्ट आता है सीक्वेंस ऑफ द क्वेश्चन। जो भी क्वेश्चन है आपको उनको सीक्वेंस में अरेंज करना है, लॉजिकल फ्लो में चलना है। नेक्स्ट आता है प्री टेस्टिंग। जब भी आप questionnaire को रिस्पोंडेंट को सेंड करने वाले हैं उससे पहले आप प्री टेस्ट करें। पर्टिकुलरली जैसे आपको हज़ार लोगों को questionnaire सेंड करना है तो आप पहले दो पाँच लोगों को सेंड करें, उसका रिजल्ट देखें कि वो आपको क्या बताते हैं, क्या मिस्टेक्स हुई है, क्या आपको उसमें चेंज करने की ज़रूरत है, उसके बाद आप उस questionnaire का सर्वे में यूज़ करें। नेक्स्ट आता है इंस्ट्रक्शन। जो भी आपका questionnaire है उसमें ऊपर आपको प्रिसाइज सिंपल इंस्ट्रक्शंस फिल करने, questionnaire से रिलेटेड फुट नोट देना है, क्या इंस्ट्रक्शंस उनको फॉलो करने questionnaire को भरते टाइम पे वो उसको बताना है। नेक्स्ट आता है अट्रैक्टिव questionnaire। प्रॉपर केयरफुली हम questionnaire को अट्रैक्टिव तरीके से बनाएं ताकि जो भी रिस्पोंडेंट है उसको देख के इम्प्रेस हो और वो एक्साइटेड हो उसको फिल करने के लिए। मतलब इतना गंदा नहीं होना चाहिए लोगों को देख के लगे कि क्या चीज़ है और लोग उसको भरना पसंद ही ना करें। आपने भी भरे होंगे questionnaire, तो जो भी questionnaire बनता है वो एक अट्रैक्टिव होता है कि नीट एंड क्लीन होता है, प्रॉपर सीक्वेंस में होता है कि आपको देख के अच्छा लगता है और आप उसको ईजीली आंसर कर सकते हैं। तो quality of good questionnaire के इस वीडियो में आपने पढ़ा कि कौन-कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए एक अच्छे questionnaire के अंदर। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। और questionnaire से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। लाइक questionnaire क्या होता है, इसके advantages, disadvantages, types, benefits, process और marketing research से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। Thank you.